Hello everyone, today we will solve from question number 11 of exercise 7A class 7th RS Aggarwal math. इससे पहले हम 1 टू 10 कंप्लीट कर चुके हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वैसे तो ये एक्सरसाइज पहले भी पूरी हो चुकी है, लेकिन उसमें मैं चेक, क्योंकि हमें रिजल्ट को भी चेक करना, वो चेक नहीं करे थे मैंने उसमें, तो कुछ स्टूडेंट ने कहा सर चेक करके दिखा दीजिए, इसलिए मैं दोबारा कर देता हूँ। Now question number 11, and the question 11 is 13 into y minus 4 minus 3 y minus 9 minus 5 y plus 4 is equal 0। हमें सॉल्व करना है, solve the following equation and check your result in each case. हमें चेक भी करना है। चलिए सॉल्व करते हैं। 13 का मल्टीपल करें तो 13 into y thirteen y minus thirteen into four fifty two। अब माइनस थ्री का जब वाई में करेंगे तो माइनस थ्री वाई और माइनस इंटू माइनस प्लस और थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन। अब माइनस फाइव का वाई में तो minus five y minus plus क्या होता है माइनस, और फाइव फोर जा ट्वेंटी इज इक्वल जीरो। ओके, अब वाई वाले टर्म देखो कितने हैं, थर्टीन वाई प्लस के माइनस थ्री वाई और माइनस के five y, minus three minus five कितने हो गए माइनस के एट वाई, और थर्टीन में से जब एट सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना बचेगा प्लस के एट वाई। ये समझ में आ गया ना। या ऐसे कर लो, थर्टीन में से थ्री के टेन वाई, तो ये तो मैंने कहा, और टेन में से फाइव के फाइव आएगा, मैंने कुछ गलत कर दिया, चलो सीधा चेक कर लिया। थ्री और फाइव एट, एट और फाइव थर्टीन ही तो, चलो सीधा सही कर लिया, नहीं तो गलत हो जाता। फाइव बाई हुआ, कैसे समझ में आया ना, थर्टीन बाई में से थ्री बाई गए तो टेन बचे और टेन में से फाइव गए फाइव बाई। अब कांस्टेंट देखो माइनस के फिफ्टी टू माइनस के ट्वेंटी कितने हुए माइनस सेवेंटी टू और प्लस के ट्वेंटी सेवन ये है, इज इक्वल जीरो। तो ये हुआ फाइव बाई, इसको सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, ट्वेल्व में से जब सेवन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना बचेगा, ट्वेल्व में से सेवन गए तो फाइव, सिक्स में से टू गए तो फोर। अब कम में से ज़्यादा करते हैं तो माइनस का साइन आता है, ये आप जानते हो अच्छे से। तो फाइव बाई की वैल्यू कितनी हो गई माइनस फोर्टी फाइव को हमने राइट हैंड साइड ट्रांसफर करा तो प्लस के forty five. Value of y is forty five upon nine means y is, क्या हो रहा है भाई, फाइव है तो forty five upon five, five ही तो फाइव आएगा नीचे, फाइव वन जा फाइव नाइन जा, तो value of y is nine. अब हमें verify करना है, तो verify क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू निकालो किस पर, y equal to five nine पर, और अगर जीरो आ जाती है तब तो verify हो गया, अदरवाइज नहीं। तो लिखो L H S at y is equal to nine, यानी कि y इक्वल टू नाइन पर एल एच एस की वैल्यू निकालना है। ये कितना है thirteen y minus four, y की वैल्यू क्या है नाइन, तो nine minus four minus three bracket में y माइनस नाइन और y की वैल्यू है नाइन, तो nine minus nine minus five y plus four, और वाई की वैल्यू क्या है नाइन, तो नाइन प्लस फोर, ये लेफ्ट हैंड साइड हुआ। देखते हैं कितना आता है निकल के, thirteen into nine minus four is five, minus three into nine minus nine zero, minus five nine plus four thirteen, तो कितना हो गया sixty five minus zero minus sixty five, sixty five से सिक्सटी फाइव कैंसिल, और यही क्या है आर एच एस के, आर एच एस जीरो तो था, तो L H S equal to R H S, since L H S is equal to R H S, so y is equal nine is the solution of given equation को खाली इक्वल लिख सकते हैं इक्वेशन। ओके, तो ये question number eleven complete. Now question number twelve, and the question twelve is two m plus five upon three is equal three m minus ten. अब इसमें बोथ साइड्स वेरिएबल, दोनों तरफ एम है, तो जब हम वेरीफाई करेंगे, जब चेक करेंगे तो दोनों sides L H S R H S दोनों सेपरेट फाइंड करेंगे। ओके, चलिए निकालते हैं, पहले तो हम सॉल्व करें। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन थ्री इधर चला जाएगा, तो two m plus five is equal three का मल्टीपल हो जाएगा सामने जो कुछ भी है, तो ये हो गया two m plus five is equal three into three nine m, three into minus ten minus thirty. Okay, m को एक साइड और कांस्टेंट एक तरफ, तो two m minus nine m, क्योंकि प्लस नाइन था, लेफ्ट हैंड साइड लेंगे तो माइनस हो गया, प्लस फाइव को हम सामने ले जाएंगे तो माइनस फाइव, टू में से नाइन सेपरेट करेंगे, minus seven m minus thirty five, minus से माइनस कैंसिल हो जाता है, पता है आपको, और m is equal to thirty five point seven, seven से थर्टी फाइव, फाइव पर कैंसिल, तो एम की वैल्यू आ गई फाइव। ये तो सॉल्यूशन हो गया, the value of m is five. Now we will check the answer. तो क्या करें, लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू निकालें, तो L H S at m is equal to five equal क्या होगा, ये रहे left hand side two m plus five upon three, तो टू एम, एम की वैल्यू पुट कर दी, प्लस फाइव अपॉन थ्री, तो ये कितना हो गया ten plus five upon three, fifteen upon three, three से कैंसिल हो गया फाइव बार। ओके, यही मैं आर एच एस निकाल लेता हूं। Now R H S at m is equal to five, R H S है थ्री एम माइनस टेन, ये रहा थ्री एम माइनस टेन, तो थ्री इंटू एम, एम की वैल्यू क्या है five minus ten, fifteen minus ten is equal to five. Left hand side की वैल्यू फाइव है, ये रही, और आर एच एस की फाइव, आर एच एस, ये left hand side both equal आ गए। लिखोगे since L H S is equal to R H S, therefore किस पर इक्वल आए थे, एम बराबर फाइव पर, तो M is equal five is the solution of given equation. Okay, now next question number thirteen. And the question thirteen is six into three x plus two minus five into in bracket, एक ही बात है क्योंकि इसका अंदर मल्टीपल होना है, तो सिक्स एक्स माइनस वन ये तो लेफ्ट हैंड साइड हो गई, it's equal three x minus eight minus five seven x minus six plus nine x. एक बार चेक कर लेता हूं मैं, six three x plus two minus five six x minus one is equal three x minus eight minus five seven x minus six plus nine x, बिल्कुल ठीक है। तो समझ में आ रहा है, जब हम इसकी वैल्यू निकाल लेंगे तो हमें लेफ्ट हैंड साइड भी सॉल्व करनी होगी और राइट हैंड साइड, देखने में बड़ा सा लग रहा है थोड़ा। चलिए करते हैं सॉल्यूशन, मल्टीपल कर दें, सिक्स थ्री जा एट्टीन एक्स और सिक्स टू जा ट्वेल्व, अब माइनस फाइव का जब सिक्स एक्स में करेंगे तो माइनस फाइव सिक्स जा थर्टी, तो ये जाएगा थर्टी एक्स, माइनस फाइव का माइनस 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 प्लस और फाइव बन जा फाइव, इट्स इक्वल, अब थ्री का अंदर मल्टीपल कर दें, three into x three x, three का मल्टीपल माइनस एट में तो कितना हुआ एट थ्री ट्वेंटी फोर और माइनस का साइन है तो माइनस ट्वेंटी फोर। ओके, अब इस माइनस फाइव का सेवन में तो माइनस फाइव सेवन जा क्या होता है थर्टी फाइव, एक्स साथ में तो एक्स लिख लो, माइनस माइनस प्लस और फाइव सिक्स जा थर्टी प्लस नाइन एक्स, ये आया। ओके, अब देखिए एट्टीन एक्स में से थर्टी एक्स सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना चाहिए माइनस के ट्वेल्व एक्स, थर्टी में से एट्टीन जाएंगे ट्वेल्व, सब्ट्रैक्ट तो हमेशा ज्यादा में से छोटी संख्या ही होती है, साइन नेगेटिव आया था बस। अब प्लस के ट्वेल्व और प्लस के फाइव कितने हो गए, प्लस के twelve plus five seventeen is equal ये। अब यहां पर एक्स के कितने टर्म में थ्री एक्स है, तो ध्यान से करना, देखो थ्री एक्स ये रहे प्लस के और थ्री एक्स ये रहे नाइन के, तो प्लस के नाइन और प्लस के थ्री कितने हो गए नाइन और थ्री ट्वेल्व एक्स, और ट्वेल्व में से थर्टी फाइव सब्ट्रैक्ट करना है, तो करते क्या है हम थर्टी फाइव में से ट्वेल्व ही तो ट्वेंटी थ्री हुए, माइनस के ट्वेंटी थ्री एक्स, अब देखो कांस्टेंट थर्टी प्लस का माइनस ट्वेंटी फोर, तो थर्टी में से इस थर्टी में से माइनस ट्वेंटी फोर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो प्लस के सिक्स।
ओके, यहाँ तक बात समझ में आई। अब आगे देखते हैं, आगे क्या करें, वेरिएबल को एक साइड, कांस्टेंट को एक तरफ। तो माइनस ट्वेंटी थ्री एक्स, ये कौन सी साइड कहलाती है, इधर right hand side. Right hand side से हम लाएँगे लेफ्ट हैंड साइड में तो प्लस की हो जाएगी, तो प्लस के ट्वेंटी थ्री एक्स ये और माइनस के ट्वेल्व ये ऑलरेडी है। इक्वल यहाँ राइट हैंड साइड में सिक्स तो है प्लस का, अब प्लस सेवेंटी हमें लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड ट्रांसफर करेंगे तो प्लस का हो जाएगा माइनस। ओके, ट्वेंटी थ्री में से ट्वेल्व, थ्री में से टू सेपरेट करा वन और टू में से वन करा वन, इलेवन एक्स आ गया, और सिक्स में से सेवनटीन माइनस इलेवन, तो value of x is minus eleven upon eleven, eleven से इलेवन कैंसिल, तो एक्स की वैल्यू आ गई माइनस। जो पिछली बार मैं कर चुका हूं, ये सब तो मैं इतना कर चुका हूं, उसमें मैं चेक नहीं कराई थी मैंने आंसर, तो इस वीडियो इसलिए बनाई गई है केवल आंसर चेक कराने के लिए। तो यहां तक तो पहले भी हम वीडियो में कर चुके हैं। अब हमें क्या करना है, चेक करना है कि हमारा रिजल्ट सही है कि नहीं, चेक करना है वेरीफाई करना एक ही। तो लेफ्ट हैंड साइड लेंगे और आर एच एस दोनों में एक्स की वैल्यू पुट करेंगे। अगर दोनों इक्वल आती हैं तब तो हमारा ये सॉल्यूशन सही है, अदरवाइज हमने कहीं मिस्टेक करी है। चलो चेक करके देखते हैं। हम बता चुके कैसे चेक करेंगे। L H S at x equal to minus one, ऐसे लिख दो बस। तो लिखते हैं सिक्स ब्रैकेट में है थ्री एक्स प्लस टू, तो थ्री एक्स की वैल्यू माइनस में, इसलिए मैंने करली ब्रैकेट लगा दिया, तो three x plus two, first bracket ये था, दिखाऊं जरा, है ना, जरा six three x plus two minus five six x minus one, क्यों हिला भाई, तो माइनस फाइव, अब है सिक्स एक्स, तो सिक्स इंटू एक्स, एक्स की वैल्यू माइनस वन है और माइनस वन ब्रैकेट क्लोज, ये तो लेफ्ट हैंड साइड है। देखते हैं क्या आता है इसका solution. Six three into minus one minus three plus two minus five, six into minus one कितना होगा, minus six minus one, two में से थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस वन बचेगा, minus five minus six minus one minus seven, तो सिक्स का माइनस वन मल्टीपल करें तो minus six minus minus plus seven five जा थर्टी फाइव, और थर्टी फाइव में से हम अगर सिक्स सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ट्वेंटी नाइन, तो लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू आ गई twenty nine. Now we will find the value of R H S at x equal to minus one. निकालते हैं R H S at x equal to minus one, देखें क्या निकल के आता है। आर एच एस में देखा थ्री ब्रैकेट में एक्स माइनस एट और एक्स की वैल्यू क्या है माइनस वन, एक्स हो गया ये minus eight bracket close, minus five दूसरे ब्रैकेट में सेवन एक्स, तो seven into minus one x value और फिर है माइनस सिक्स और bracket close, plus nine x, तो नाइन इंटू एक्स की वैल्यू माइनस वन। अब सॉल्व करने पर यही आना चाहिए ट्वेंटी नाइन। देखते हैं थ्री ये हो गया minus one minus eight, माइनस फाइव, सेवन का माइनस वन में करेंगे तो माइनस सेवन, माइनस सिक्स, और प्लस नाइन का माइनस वन करेंगे तो माइनस नाइन, और ये कितना हो गया थ्री माइनस वन और minus eight minus nine, minus five minus seven minus six कितने होते हैं माइनस के थर्टीन माइनस नाइन, तो ये कितना हुआ थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन और thirteen minus minus plus sixty five और माइनस के नाइन, तो सिक्सटी फाइव थ्री प्लस के लिख ली मैंने। अब ट्वेंटी सेवन और नाइन कितने हो गए थर्टी सिक्स माइनस के थर्टी सिक्स, बोरो लिया तो फिफ्टीन में से सिक्स गए नाइन, यहाँ रह गया फोर, सॉरी फाइव, फाइव में से थ्री गए टू। तो देखो राइट हैंड साइड की वैल्यू ट्वेंटी नाइन और लेफ्ट हैंड साइड की ट्वेंटी नाइन इक्वल आ गया। तो लिखोगे since L H S is equal R H S, left hand side की वैल्यू राइट हैंड साइड के इक्वल है, तो देयरफॉर जो हमारी वैल्यू थी किस पर थी, x, x equal to minus one पे तो निकाली थी, यानी कि x is equal to minus one is a solution of given equation. जो इक्वेशन हमें गिवन थी उसका सॉल्यूशन तो x equal to minus one ही होगा। Okay, now next question number fourteen. Now question fourteen, t minus two t plus five minus five one minus two t is equal to in bracket three plus four t minus three in bracket t minus four. तो यहाँ दिखाई दे रहा है लेफ्ट हैंड साइड में भी टी और राइट हैंड साइड में टी। तो पहले तो हम सॉल्व करेंगे, जो भी आंसर आएगी टी की वैल्यू जो भी निकल के आएगी फिर हम एल एच एस में भी रखेंगे और राइट हैंड साइड में भी उसको पुट करके शो करेंगे, वो दोनों इक्वल आने चाहिए। पहले तो हम टी की वैल्यू निकालते हैं, चलिए करते हैं सॉल्व। तो टी माइनस का अंदर मल्टीपल करेंगे तो minus two t minus plus minus minus five, यहाँ तक क्लियर। अब इस माइनस फाइव का दोनों टर्म में मल्टीपल करेंगे, माइनस फाइव इंटू वन क्या होगा माइनस फाइव, माइनस माइनस प्लस और फाइव टू जा टेन टी, यहाँ तक क्लियर इक्वल। अब ब्रैकेट के बाहर क्या है टू, इसका मतलब टू का मल्टीपल इस थ्री में भी होगा और प्लस फोर टी में भी, तो टू थ्री जा सिक्स प्लस टू फोर जा एट और साथ में टी है तो टी। माइनस का जब मल्टीपल करो तो विशेष ध्यान रखना अंदर साइन चेंज होते हैं, जो प्लस है वो माइनस का हो जाता है, जो माइनस है वो प्लस का। तो माइनस थ्री का टी में करेंगे तो माइनस थ्री टी और माइनस माइनस प्लस और थ्री फोर जा ट्वेल्व। ओके, यहाँ तक क्लियर। अब यहाँ देखो लेफ्ट हैंड साइड में प्लस के टेन टी और माइनस के टू टी, तो टेन में से टू सब्ट्रैक्ट करोगे तो एट टी और प्लस का वन टी ये लिख दूं डायरेक्ट कितने हो गए नाइनटी। चाहे ऐसे कर लो टी में से टू टी सब्ट्रैक्ट करें माइनस के टी माइनस के वन टी और प्लस के टेन टी नाइनटी। ओके, अब देखो जी जल्दी जल्दी में काट मत देना, जल्दी हम, हम चेक करते हैं, हम पता है स्टूडेंट ये गलती कर जल्दी जल्दी में काट जाते हैं, भाई ये माइनस है ये भी माइनस है तो ऐड होंगे, minus five minus five minus के टेन इज इक्वल, सामने सोल्व करें एट टी में से थ्री टी सब्ट्रैक्ट करोगे कितने बचेंगे फाइव टी और प्लस के ट्वेल्व कांस्टेंट वाला देखो, और एक प्लस का सिक्स, ट्वेल्व और सिक्स कितने होते हैं? प्लस के एट्टीन। टी वाली टर्म को हम ट्रांसफर करें लेफ्ट हैंड साइड में, फाइव टी जब राइट हैंड साइड से five T left hand side में आएगा तो माइनस के फाइव टी, और माइनस का टेन जब सामने जाएगा तो प्लस का टेन। ओके, नाइन में से फाइव सब्ट्रैक्ट करा, नाइनटी माइनस फाइव टी कितने हो गए? Forty, eighteen plus ten twenty eight, four से डिवाइड, तो value of T will be twenty eight upon four, four one जा फोर सेवन जा, यानी कि जो टी की वैल्यू आई कितनी आई? सेवन। तो ये तो हो गया इसका सॉल्यूशन, यानी कि इसका आंसर कि टी इक्वल टू सेवन। लेकिन अब हमें ये चेक करना है कि सही है भी कि नहीं, चेक तो करें। चेक कैसे करेंगे? वही लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू निकालो, एल एच एस एट किस पर जो हमारी वैल्यू निकल के आई है t is equal to seven. तो एल एच एस देखो क्या हो जाएगा, टी, टी लिख रहा है पहले, तो टी की वैल्यू सेवन है, seven minus in bracket two T, small bracket के माइनस की तो नहीं, तो two into T, two T हो गई है, plus five small bracket close, minus five in other bracket one minus two T, और टी की वैल्यू क्या है? सेवन, ये स्मॉल ब्रैकेट ही है ना, अच्छा नहीं लगता गलती कर देते हम भी, चलो हम भी इंसान ही हैं। <laughs> सेवन माइनस ये कितना हो गया, टू सेवन जा fourteen plus five minus five one minus fourteen, तो ये हुआ seven minus fourteen plus five कितने हो गए? नाइनटीन। ओके, माइनस फाइव और वन में से फोर्टीन सेपरेट करेंगे तो कितने बचेंगे भाई, माइनस के थर्टीन। आप इसको सॉल्व कर सकते हो, सेवन माइनस नाइनटीन कितने, माइनस के ट्वेल्व, नाइनटीन में से सेवन सेपरेट करेंगे ट्वेल्व तो बचेंगे, बड़ा संख्या माइनस की तो माइनस का साइन, और minus minus plus five into thirteen sixty five, five में से टू सेपरेट करें थ्री और सिक्स में से वन गया फाइव, यानी कि सिक्सटी फाइव में से ट्वेल्व सेपरेट करें फिफ्टी थ्री आ गया। तो लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू आई फिफ्टी थ्री। अब आर एच एस निकाल लो, आर एच एस एट निकालते हैं, right hand side at T is equal seven, right hand side में दे रखा है two in bracket three plus four T, यानी कि फोर इंटू टी, और टी की वैल्यू है seven, minus three in other bracket T minus four, और टी की वैल्यू कितनी है सेवन, तो सेवन माइनस फोर। देखते हैं क्या आता है, टू, अब इसमें गलती मत कर देना, बोर्ड मास जानते हुए नहीं, जल्दी जल्दी में थ्री प्लस फोर सेवन करो, पहले तो मल्टीपल होता है सबको पता है ना, तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट माइनस थ्री और सेवन में से फोर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो थ्री बचेगा। ट्वेंटी एट प्लस थ्री कितने होते हैं भाई, थर्टी वन होते हैं, और minus nine, thirty one two जा sixty two minus nine fifty three है, ये भी फिफ्टी थ्री आ गया। कैसे, सिक्सटी टू में से नाइन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फिफ्टी थ्री ही आएगा, तो ये फिफ्टी थ्री आ गया। तो लिखोगे since L H S is equal to R H S equal आ गई, ये चेक हो गया। चेक का मतलब है L H S R H S equal आने चाहिए, verify या चेक एक ही बात है, है ना। देयरफॉर जिस वैल्यू पर पुट करा था हमने, किस पर, x इक्वल टू सेवन पर निकाला था, यानी कि x बोले सॉरी t, तो t is equal seven is a solution of given equation. Okay, now next question number 15, and the question 15 is 2 by 3x is equal 3 upon 8x plus 7 upon 12. चलिए करते हैं। 2 बाई थ्री एक्स क्या करें, वेरिएबल को एक साइड, तो आर एच एस से 3 अपॉन एट एक्स हम लेफ्ट हैंड साइड में ट्रांसफर करेंगे तो क्या हो जाएंगे, माइनस के, तो minus three upon eight x is equal seven upon twelve. Three और एट का एलसीएम ट्वेंटी फोर। ओके, तो थ्री का डिवाइड ट्वेंटी एट ट्वेंटी फोर में तो एट टाइम्स और एट टू जा सिक्सटीन एक्स माइनस एट का डिवाइड ट्वेंटी फोर में करेंगे तो कितने टाइम जाएगा, three times, three into three nine x is equal seven upon twelve. Sixteen x में से नाइन एक्स सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितने बचेंगे, seven x is equal to seven upon twelve, twenty four हम सामने ले गए, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से बोलते हैं, तो ये आ गया ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व टू जा, तो x की वैल्यू क्या आ गई, seven into two, seven upon में आएगा ये वाला सेवन, इस सेवन से ये आप डायरेक्ट भी काट सकते हैं, सेवन से सेवन, मैंने स्टेप बाय स्टेप कर दिया, तो x की वैल्यू आ गई टू। ये तो इसका सॉल्यूशन हो गया। अब चेक तो करें कि हमने जो सॉल्व करा है सही है कि नहीं, तो हमें चेक करना है आंसर। तो L H S at x equal to two, तो ये देखा है टू अपॉन थ्री एक्स और एक्स की वैल्यू क्या है टू, बस इतनी है लेफ्ट हैंड साइड। तो कितना हो गया ये four by three, left hand side ही तो है, इससे मतलब नहीं शुरू में क्वेश्चन दे रहा है वो लेफ्ट हैंड साइड है और ये आर एच एस। अगर आप इसमें ही पुट करोगे तो आएगा तो ये भी इक्वल, ये इक्वल टू तो नहीं आ जाएगा, लेकिन इसको नहीं लेना है जो हमें क्वेश्चन दे रखा है। तो लेफ्ट हैंड साइड में ही था टू बाई थ्री एक्स आ गया, तो ये आ गया फोर बाई थ्री। अब निकालें आर एच एस, तो R H S at x is equal to और आर एच एस क्या three upon eight into x और एक्स की value two plus seven upon twelve. तो टू से ये कैंसिल हो गया, टू वन जा टू फोर जा, तो ये क्या बचा थ्री अपॉन फोर plus seven upon twelve. Four और ट्वेल्व का एलसीएम क्या आएगा? ट्वेल्व। फोर का डिवाइड ट्वेल्व में थ्री टाइम्स थ्री थ्री जा नाइन, ट्वेल्व का ट्वेल्व डिवाइड ट्वेल्व में वन टाइम्स वन सेवन जा सेवन, तो नाइन प्लस सेवन कितने हो गए? Sixteen upon twelve. Four four जा फोर थ्री जा फोर अपॉन थ्री आ गई राइट हैंड साइड। और देखो लेफ्ट हैंड साइड भी कितनी आई थी? Four upon three. L H S at x equal to two four upon three और आर एच एस भी फोर अपॉन ये थ्री है, देखने में ऐसा लगा थ्री, तो हो गया। लिखोगे since L H S and R H S are equal at x equal to two, तो therefore x is equal to is a solution of the given equation. Okay, तो आज के वीडियो में ये इतने ही क्वेश्चन करेंगे, 16 से हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। मुझे उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहे होंगे, है ना। अगर आप पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों को भी वीडियो शेयर करें जिससे कि वो भी इस वीडियो का फायदा उठा सकें। साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर पुश कर लें जिससे कि मैं अगला वीडियो जब भी अपलोड करूंगा तो वो आपका मिस नहीं होगा, उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, have a nice day.